Hello students, welcome to Zumaxaa classes. Today we are going to discuss about fundamental rights. तो देखिए अभी तक अपन ने अपनी Polity की सीरीज में क्या-क्या देखा है। तो जैसा मैंने आपको बताया किसी भी एरिया को फॉर एग्जांपल इंडिया को गवर्न करने के लिए जो उसका सुप्रीम लॉ है या जो अपना मेजर डॉक्यूमेंट है या हाईएस्ट डॉक्यूमेंट है जिसे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया कहा जाता है, उसको अपन पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। उसके अंदर अपन ने प्रियम्बल देखा, पार्ट वन देखा, पार्ट टू देखा और पार्ट थ्री में फंडामेंटल राइट को अपन ने स्टार्ट कर दिए थे, उसके कुछ बेसिक्स देख लिए हैं, फंडामेंटल राइट क्या होता है उन सब पे बात हो गई है। आर्टिकल ट्वेल्व और आर्टिकल थर्टीन पे बात की जा चुकी है। आज अपन बात करेंगे राइट टू इक्वालिटी पे जो आर्टिकल फोर्टीन से एटीन के बीच में दिया गया है। तो चलिए अपने लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। आपकी जो भी क्वेरी हो आप इस ईमेल आईडी में सेंड कर सकते हैं। ये हमारा इंस्टाग्राम है और ये हमारा telegram channel है, इसे जरूर ज्वाइन कीजिएगा ताकि आपको हमारे अदर वीडियोस की लिंक प्राप्त हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं राइट टू इक्वालिटी। तो देखिए इससे पहले आपको समझना होगा, कल जैसे मैंने आपको बताया था फंडामेंटल राइट क्या होते हैं, जो किसी व्यक्ति का ओवरऑल डेवलपमेंट करते हैं। जैसे किसी व्यक्ति का एथिकल डेवलपमेंट करना है, स्पिरिचुअल डेवलपमेंट करना है, उसका एजुकेशनल डेवलपमेंट करना है, इस तरीके से उसका ओवरऑल डेवलपमेंट करना है। यदि एजुकेशनल डेवलपमेंट करना है तो उसको राइट टू एजुकेशन दिया जाना चाहिए जो आर्टिकल ट्वेंटी वन ए में दिया गया है। उसका स्पिरिचुअल डेवलपमेंट करना है तो उसको अपने धर्म को मानने की या रिलीजन को मानने की स्वतंत्रता होनी चाहिए जो आर्टिकल ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी एट के बीच में दिया गया है। इसी तरीके से समाज में, सोसाइटी में एक कुप्रथा प्रचलित थी जिसे कहा जाता था अनटचेबिलिटी, अस्पृश्यता, उसकी समाप्ति की जानी चाहिए समाज में, वो नहीं होनी चाहिए, तभी तो इक्वलिटी आ पाएगी। तो ये सारी चीजें पे अपन पिछली बार में डिस्कस कर चुके थे। आज अपन आर्टिकल सेवनटीन देखेंगे जिसमें अनटचेबिलिटी है और अपन फोर्टीन से एटीन देखने की कोशिश करेंगे। तो देखिए अब इक्वलिटी शब्द आपको समझना पड़ेगा। यदि संविधान में इक्वलिटी शब्द डाला गया है राइट टू इक्वलिटी, मतलब यह है कि समाज में कहीं ना कहीं इनइक्वलिटी होगी, क्योंकि इक्वलिटी तभी दी जा सकती है जब समाज में मान लीजिए इनइक्वलिटी है। यदि इक्वलिटी चली रही होती तो इक्वलिटी का राइट क्यों डाला होता। जैसे फॉर एग्जाम्पल देखिए समाज में क्या था, अस्पृश्यता थी, तो वो कहीं कहीं ना कहीं क्या थी, इनइक्वलिटी क्रिएट करती थी। तो आप देखेंगे इक्वलिटी भी दो तरीके की होती है, एक नेचुरल होती है और एक आर्टिफिशियल होती है, प्राकृतिक और कृत्रिम। प्राकृतिक इनइक्वलिटी का अपन कुछ नहीं कर सकते, वो तो जो है प्रकृति ने प्रदान की है। लेकिन आप देखेंगे जो सोसाइटी द्वारा क्रिएट की गई इनइक्वलिटी होती है उसे क्या कहा जाता है, उसे कृत्रिम या आर्टिफिशियल इनइक्वलिटी कहा जाता है। और उसी को दूर करने के लिए कहीं ना कहीं कॉन्स्टिट्यूशन मेकर ने संविधान में राइट टू इक्वलिटी डाला है। और इसी तरीके से आप देखेंगे तो इक्वलिटी भी कैसी होगी, एक फॉर्मल होगी और एक इनफॉर्मल हो, फॉर्मल होगी और एक रियल होगी। फॉर्मल मतलब जैसे फॉर एग्जाम्पल यदि इक्वलिटी का क्या मतलब होता है, यदि कहीं मान लीजिए टिकट बिक रही है, इस टिकट काउंटर में बोल दिया कि सब लाइन लगा के आ जाइए, तो इसमें महिला हो, बूढ़े, बच्चे सब लाइन लगा के खड़े हो जाएंगे, तो जो पहले आएगा उसको टिकट पहले मिल जाएगी। लेकिन आपने कभी देखा होगा सिनेमा हॉल में क्या होता है, वुमेन की क्या होती है, कई बार लाइन अलग होती है, एल्डर लोगों की लाइन अलग होती है और नॉर्मल मैन की अलग होती है। तो यदि आप देखेंगे जो वास्तविक इक्वलिटी है वो इस तरीके की होनी चाहिए कि जो जिनको अलग से लाइन दी जानी चाहिए उनको अलग लाइन दी जाए, जैसे ओल्डर लोगों को अलग दी जानी चाहिए, वो नेचुरल इक्वलिटी होती है। तो इस तरीके से आई होप आपको समझ आया होगा कि इक्वलिटी इसलिए क्योंकि समाज में थी। और इक्वलिटी भी दो तरीके की होती है, एक फॉर्मल होती है है ना, एक फॉर्मल और एक रियल होती है, है ना, इस तरीके से कंप्लीट होता है। अब अपन स्टार्ट करते हैं एक एक आर्टिकल। तो देखिए पहला आर्टिकल देखेंगे equality before law and equal protection of law. फिर उसके बाद अपन देखेंगे डिस्क्रिमिनेशन को प्रोहिबिशन किया गया है। उसके बाद अपॉर्चुनिटी इक्वल देखेंगे पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में। फिर अनटचेबिलिटी जैसे मैंने आपको बताया उसको समाप्त किया गया आर्टिकल सत्रह में। और फिर लास्ट में अपन देखेंगे एबोलिशन ऑफ टाइटल्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं equality before law and equal protection of law. तो देखिए ये इसमें दो चीजें हैं, एक है इक्वलिटी बिफोर लॉ और एक है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, विधि के समक्ष समता और विधि का समान संरक्षण। तो देखिए क्या बोलता है ये, ये चीज बोलता है कि मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल अंबानी जी है, उनके पास इतना पैसा है और एक कोई मिडिल क्लास आदमी है, यदि दोनों जब भी लॉ का क्या करते हैं उल्लंघन करते हैं तो दोनों को बराबर से सजा मिलेगी। मतलब लॉ के सामने सब खड़े हो जाए और अपराध करें तो चाहे कोई छोटा हो, बड़ा हो, अमीर हो, गरीब हो, सबको बराबर से क्या मिलेगी, सजा मिलेगी। तो यही इसकी बात करता है कि टेरिटरी ऑफ इंडिया में सबके साथ क्या किया जाएगा, इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ किया जाएगा और इक्वलिटी बिफोर लॉ किया जाएगा। इस तरीके से आप इसको रीड करेंगे आपको समझ जाएगा कि कौन-कौन इसमें शामिल है, सारे पर्सन्स शामिल हैं। यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। अब देखिए इक्वलिटी बिफोर लॉ और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ दो अलग-अलग धारणा है। इक्वलिटी बिफोर लॉ जो है वो अपन ने ब्रिटिश से ली गई है, ब्रिटिश ओरिजिन है, और equal protection of law America से लिया गया है। जो ये ब्रिटिश ओरिजिन है इसको नेगेटिव कॉन्सेप्ट माना जाता है, एक तरीके का नेगेटिव कॉन्सेप्ट है। ऐसा क्यों? क्योंकि इसमें कहा जाता है लॉ के ऊपर कोई नहीं है, लॉ के ऊपर कोई नहीं है। तो इसमें क्या किया जाता है, किसी को भी एक स्पेशल प्रिविलेज नहीं दिया जाता है, है ना। हर पर्सन यदि उसका सोशल स्टेटस कुछ भी हो, वो जुरिडिक्शन ऑफ कोर्ट में क्या होगा, आएगा, हर पर्सन आएगा, उसके साथ क्या है अमीर गरीब इस आधार पर भेदभाव नहीं किया जाता। तो ये एक तरीके का नेगेटिव कॉन्सेप्ट हो जाता है ना, इसको आपको जरूर देख लेना है। फिर इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ क्या बोलता है, इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ एक पॉजिटिव कॉन्सेप्ट है। क्यों? क्योंकि इक्वल ट्रीटमेंट करता है अंडर इक्वल सर्कमस्टांसेस। मतलब क्या हुआ, देखिए जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए ग्रुप ए है, ग्रुप बी है, है ना। ग्रुप ए और ग्रुप बी दोनों ग्रुप क्या होंगे, अलग-अलग होंगे, उनकी कंडीशन अलग-अलग होगी। जैसे फॉर एग्जांपल यदि कोई क्राइम करता है तो एक यदि मान लीजिए अपराधी क्राइम करता है और एक कोई टीचर है उससे गलती से क्राइम हो जाता है, तो जो टीचर है जिससे गलती से क्राइम हुआ है उसकी कंडीशन अलग थी, और जो अपराधी हमेशा क्राइम करता है उसकी कंडीशन अलग थी। तो जो अपराधी वाला ग्रुप है और जो टीचर वाला ग्रुप है उसमें क्या होगा, दोनों में अलग-अलग विभेद किया जाएगा जब क्राइम की क्या की जाएगी, दलील सुनी जाएगी। तो इसमें यह बोला जाता है कि ये पॉजिटिव कॉन्सेप्ट है। क्यों? क्योंकि ये डिस्क्रिमिनेशन करता है ग्रुप के बीच में, लेकिन ग्रुप के अंदर डिस्क्रिमिनेट नहीं करता। जैसे यदि मान लीजिए अपराधियों वाला ग्रुप है तो उनमें सब अपराधी को बराबर सजा मिलेगी, और टीचर वाला ग्रुप है मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल, तो उसमें सब टीचर को बराबर से सजा मिलेगी। तो एक तरीके का पॉजिटिव कॉन्सेप्ट है, आपको ये ध्यान रखना और इसको रीड जरूर कर लेना है। यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। चलिए तो अब अपन इक्वलिटी की भी एक्सेप्शन है, ऐसा नहीं है कि भारत में पूरा मतलब इक्वलिटी के अंदर भी बहुत सारे एक्सेप्शन है, हर चीज के एक्सेप्शन होते हैं। जैसे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो गवर्नर ऑफ स्टेट है उनको क्या किया गया, कुछ एक्सेप्शन दिया गया है। यदि वो उनके ऊपर कोई सिविल और क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स नहीं चलाई जा सकती जब वो पावर में है, ड्यूटी में है, यदि वो किसी शक्ति का प्रयोग करते हैं तो उसके आधार पर उन पर क्या है कोई कोर्ट केस नहीं चलाया जा सकता, और उन पर क्रिमिनल प्रोसीडिंग तो उनके कार्यकाल के दौरान चलाई ही नहीं जा सकती, और सिविल प्रोसीडिंग भी दो महीने पहले उनको क्या लिखित में देना पड़ता, उसके बाद चलाई जा सकती है। तो ये एक एक्सेप्शन हो गया। इसी तरीके से कोई रिपोर्टर है और वो क्या कर रहा है, यदि रिपोर्टिंग कर रहा है और सही खबर को सही से छाप रहा है तो उसको भी यहाँ पे इक्वलिटी में क्या दिया गया है, एक्सेप्शन दिया गया है कि उसके ऊपर भी ये नहीं करेंगे कि तुमने लॉ का उल्लंघन कर दिया तो तुम्हें गिरफ्तार कर लेते हैं, तुम्हारे ऊपर ये सजा कर देते हैं। इसी तरीके से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, एमपी, आपने देखा होगा कभी संसद चलते देखा होगा, तो वो जहां वहां पे जो भी बातें बोलते हैं उसके आधार पर उनको क्या कर सकते हैं, ये नहीं बोला जा सकता कि आपने लॉ का उल्लंघन किया है तो आपके ऊपर सुप्रीम कोर्ट में केस कर दिया जाएगा या इस टाइप की कोई भी चीजें। तो ये सारे एक्सेप्शन है, आपको ध्यान रखने हैं। अभी अपन आर्टिकल 31 सी पे भी बात करेंगे। फिर आप देखेंगे कि बाहर से बहुत सारे क्या होते हैं, एम्बेसडर आते हैं, जैसे यूएन के कई लोग हैं भारत में रह रहे हैं, जैसे आपको मालूम होगा यूएन के बहुत सारे जो कार्यालय हैं जिनके सेक्रेटेरिएट है वो भारत में है। मान लीजिए सार्क का कोई कार्यालय है या मान लीजिए कोई brand ambassador, sorry brand ambassador sorry ambassador आते हैं भारत से, तो इस तरीके के लोगों को क्या है, इम्यूनिटी दी जाती है। तो आपको ये ध्यान जरूर रखना है। एक्सेप्शन से UPSC क्वेश्चन पूछ सकता है, आपको ये जरूर ध्यान रखना है। यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। अब अपन बात करते हैं आर्टिकल 15 की, है ना। तो आर्टिकल 15 क्या बोलता है, prohibition of discrimination on grounds of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। तो आपको देखना है कि आर्टिकल 15 में भी कई सब पार्ट हैं। तो 15(1 में यह बोला गया है कि ये सारे आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता कंबाइंड रूप में, या इनमें से किसी एक आधार पर भी भेदभाव नहीं किया जा सकता है, है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल सिर्फ कास्ट के आधार पर भी भेदभाव नहीं किया जा सकता और रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस, इनके कंबाइंड रूप से भी भेदभाव नहीं किया जा सकता। और ये सिर्फ स्टेट को, मतलब स्टेट के अगेंस्ट में मिला हुआ है। ये डिस्क्रिमिनेशन क्या है, सिर्फ स्टेट नहीं कर सकता है किसी के साथ। उसी तरीके से देखेंगे आप तो किस तरीके का विभेद नहीं कर सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप देखेंगे कि कोई पार्क है, कोई रोड है, कोई वेल है, कोई मान लीजिए कोई अपन जैसे मॉल है, मॉल में तो मॉल में आप इस आधार पर किसी को जाने से नहीं रोक सकते कि आप इस जाति के तो आप मॉल में नहीं जा सकते, आप सिनेमा में नहीं जा सकते फॉर एग्जाम्पल आप इस जाति के हैं, तो इस आधार पर कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा। तो आपको ये रीड जरूर कर लेना है, यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। अब अपन बात करते हैं आर्टिकल 15(3 की। तो देखिए 15(1 और 15(2 क्या बोलते हैं कि आप किसी के साथ भेदभाव नहीं करेंगे, जबकि 15(3 के 15(3, 15(4 इस तरीके के जो आर्टिकल है इनमें कहीं ना कहीं प्रोटेक्टिव डिस्क्रिमिनेशन दिया है। प्रोटेक्टिव डिस्क्रिमिनेशन का मतलब क्या होता है, जैसा मैंने आपको शुरू में बताया, यदि मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल एक समाज में बहुत सारे से क्या थे, पैट्रिकल सोसाइटी थी, पेट्रियार्कल सोसाइटी, पितृसत्तात्मक समाज था, तो वहां महिलाओं की स्थिति क्या थी, बहुत निम्न थी। अब मान लीजिए इधर पुरुष ही पुरुष को बढ़ावा दिया जा रहा था, इन्हीं को एजुकेशन दिया जा रहा था, इन्हीं को सब चीजें दी जा रही थी, तो ऑब्वियस सी बात है कि फ्यूचर में क्या होगा, ये लोग आगे निकल चुके होंगे और इनको उतनी क्या की गई, सुविधा नहीं दी गई, तो ये लोगों का क्या हो गया, डिग्रेडेशन हो गया। तो अब आप बताइए समाज में यदि इक्वालिटी लानी है तो कहीं ना कहीं इन लोगों को क्या करना पड़ेगा, अपन को हाथ पकड़ के ऊपर लाना पड़ेगा ना, तो इनको कुछ स्पेशल प्रिविलेज देनी पड़ेगी ताकि क्या हो, लेवल प्लेइंग फील्ड बन पड़े, बन, बन पाए। तो इसलिए आर्टिकल 53 क्या बोलता है, आप डिस्क्रिमिनेशन जो ऊपर 15(1 और 15(2 में बोला गया था उसके एक्सेप्शन है कहीं ना कहीं। इनमें बोला है कि आप क्या कर सकते हैं, डिस्क्रिमिनेशन कर सकते हैं, किन किन के लिए, वुमेन और चिल्ड्रन के लिए। जैसे आप देखते हैं दहेज प्रथा प्रतिषेध अधिनियम बनता है, घरेलू हिंसा अधिनियम बनता है। क्यों बनता है? क्योंकि इनको कहीं ना कहीं किया जा रहा है, इनके साथ हिंसा की जा रही है, इनको दबा जा, दबाया जा रहा है, इस तरीके की चीजें हो रही है, तो इनको स्पेशल प्रिविलेज दी जा सकती है। इसी तरीके से चिल्ड्रन को दी जा सकती है। आप देखेंगे पॉक्सो एक्ट है, इनके साथ अपराध हो रहे हैं, तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रखना है। ये फिफ्टीन वन और टू का क्या है, एक्सेप्शन है। इसी तरीके से फिफ्टीन फोर भी एक्सेप्शन है। क्यों? जैसे आपको मालूम है इतिहास में एस सी एस टी के साथ क्या हुआ, बहुत ज्यादा शोषण हुआ, उनको बहुत सालों तक शिक्षा नहीं दी गई, समाज से बाहर रखा गया, सुविधाएं नहीं दी गई। तो अब क्या उनको अपन आगे लाने के लिए कुछ स्पेशल प्रोविजन दे सकते हैं? क्योंकि आप सोचिए ना, यदि आप क्रिकेट का मैच देखते हैं, यदि उसमें एक टीम क्या है बहुत ज्यादा मजबूत और एक बहुत कमजोर है, तो कमजोर टीम को कहीं ना कहीं थोड़ा सा एज देके उनको बराबर लेवल प्लेइंग फील्ड बना के ही तो कहीं ना कहीं आगे ले जाया जा सकता है। तो इसी तरीके से आप देखेंगे तो एस सी एस टी को स्पेशल प्रोविजन देने का जो है वो फिफ्टीन फोर में दिया गया है, जो socially and educationally backward classes हैं, और इसको फर्स्ट अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1951 के द्वारा जोड़ा गया था। या हिंदी में भी आप देख सकते हैं। अब अपन बात करते हैं आर्टिकल 15(5। तो देखिए 15(5 क्या बोलता है कि जैसे फॉर एग्जांपल क्या हुआ कि एक केस हुआ था 15(4, जैसे 15(4 के बारे में बताऊं तो मद्रास में एक केस हुआ, उसमें क्या हुआ, आरक्षण 78% पहुंच गया था। अब उस 78% आरक्षण को इस आधार पर चैलेंज दिया गया कि आप 15(1 और 15(2 में ये बोलते हैं कि किसी कास्ट के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता। तो चंपकम दोराई राजन केस था, तमिलनाडु का था, उनमें बोला कि आपने तो भेदभाव कर दिया, अठहत्तर परसेंट आरक्षण पहुंच गया। तो सरकार ने क्या किया, अब सरकार को देना था आरक्षण, तो सरकार ने अमेंडमेंट करके इसलिए 15(4 को जोड़ दिया। अब क्या हुआ, जब अमेंडमेंट करके 15(4 को जोड़ा तो उसमें बोल दिया कि हर जगह आरक्षण दिया जाएगा। लेकिन फिर सरकार को यह समझ आया कि जो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन होते हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन होते हैं, मतलब इनने बोला था कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूट चाहे प्राइवेट हो, चाहे एडेड बाय गवर्नमेंट हो, चाहे एडेड बाय गवर्नमेंट ना हो, तो उनको क्या किया जा सकता है, उनमें आरक्षण दिया जा सकता है। और इसे क्या किया, जोड़ दिया। उसके बाद समझ आया कि जो माइनॉरिटी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है, सच एज मदरसेज हो गए या कोई भी माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन है, उनमें दिया जाना आरक्षण जरूरी नहीं है। इसलिए उन्होंने फिर नाइन्टी थर्ड अमेंडमेंट किया और ये प्रावधान को बाहर किया कि आप आरक्षण दे सकते हो, प्राइवेट में दे सकते हो, गवर्नमेंट में दे सकते हो, गवर्नमेंट द्वारा एडेड है नहीं है इससे कोई फर्क नहीं, लेकिन आप माइनॉरिटी इंस्टीट्यूट में कहीं ना कहीं आरक्षण नहीं दे सकते हो। फिर आपको मालूम होगा हाल ही में इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फिफ्टीन सिक्स को अभी वन हंड्रेड थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा जोड़ा गया। ये क्या है, वही आरक्षण, आरक्षण बढ़ता चला जा रहा है। जैसे आरक्षण एस सी एस टी को दिया, आरक्षण ओबीसी को दिया, उसी के बाद आगे बात चली कि अब क्या है, जनरल में भी एक क्लास होती है जैसे ईडब्ल्यूएस कहा जाता है, उनको दस परसेंट आरक्षण देना है काय में, समाज में, या उनको किसी शिक्षा संस्थान में, इस तरीके की चीजें में, तो उनको दस परसेंट शिक्षा संस्थान में आरक्षण जो है वो फिफ्टीन सिक्स के माध्यम से दिया गया और इस अमेंडमेंट के द्वारा जोड़ा गया है। यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। और इन सब आरक्षण के बारे में अपन डिटेल में एक पूरा अमेंडमेंट वाले चैप्टर में और ज्यादा डिटेल में डिस्कस कर लेंगे। अब अपन बात करते हैं आर्टिकल 16 की। तो देखिए अभी तक अपन ने क्या क्या देखा, मैंने आपको आर्टिकल 14 बताया, क्या बोलता है, इक्वालिटी बिफोर लॉ और equal protection of law. Equality before law क्या है, नेगेटिव कॉन्सेप्ट है। वो ये बोलता है कि लॉ के ऊपर कोई नहीं है। आपको मालूम होगा प्रोफेसर डाइसी जी थे, उन्होंने बताया था कि जो रूल ऑफ लॉ होता है उसके लिए चार कंपोनेंट की आवश्यकता होती है। एक तो आपका जो लॉ है वो लिखे होने चाहिए, दूसरा जो आपकी जो गवर्नमेंट है वो क्या होनी चाहिए, चुनी, जनता द्वारा चुनी गई होनी चाहिए। फिर आपके पास क्या होना चाहिए, कोई भी आपके समाज में कोई भी वर्ग जो है व्यक्ति विशेष अधिकार वाला नहीं होना चाहिए, स्पेशल प्रिविलेज वाला नहीं होना चाहिए। और इसी तरीके से विधि को जो लागू करने की प्रक्रिया है वो स्पष्ट होनी चाहिए। तो ये प्रोफेसर डाइसी ने बताया था रूल ऑफ लॉ, जिसपे जिस कॉन्सेप्ट पे आधारित है इक्वलिटी बिफोर लॉ और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ। जैसा मैंने आपको बताया कि वर्ग के बीच में विभेद किया जा सकता है लेकिन वर्ग के अंदर विभेद नहीं किया जा सकता। फिर मैंने आर्टिकल 15 बताया कि आप डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते, उसमें 15 1 2 3 4 सब समझाया आपको, कौन कौन से अमेंडमेंट्स है उसमें आर्टिकल जुड़े वो भी मैंने आपको बताने की कोशिश करी। उसमें कुछ बात वाद है वो मैं आपको अलग से डिस्कस कर लूंगा डिटेल में। अब अपन बात करते हैं आर्टिकल 16 में। अब देखिए वो समाज में 15 जो है वो समाज में किसी के साथ विभेद नहीं करना है, किसी को मॉल जाने से नहीं रोकना है, पार्क जाने से नहीं रोकना है। 16 क्या बोलता है, जब सरकार नौकरी निकाले, सरकारी नौकरी आए या पब्लिक एम्प्लॉयमेंट आए तो उसमें विभेद नहीं किया जाना चाहिए, आर्टिकल 16 से रिलेटेड है। जैसे आप देख सकते हैं कि कोई भी पब्लिक ऑफिस में अपॉइंटमेंट के तौर पर या एम्प्लॉयमेंट के अंदर कभी भी विभेद नहीं किया जाएगा। अब देखिए वहां पर क्या थे, पांच आधार दिए गए थे, इसमें दो आधार और जोड़ दिए गए, वो आपको जरूर ध्यान रख लेना है। जैसे रिलीजन वहां भी था, रेस वहां भी था, कास्ट वहां भी था, सेक्स वहां भी था, लेकिन डिसेंट नहीं था, तो डिसेंट एक्स्ट्रा जुड़ा है। वहां प्लेस ऑफ बर्थ नहीं था तो ये एक्स्ट्रा जुड़ा है, प्लेस ऑफ बर्थ और रेसिडेंस। तो आपको ये दो चीजें ध्यान रखनी है। अब इसके भी एक्सेप्शन है, इसका क्या मतलब है आर्टिकल का आपको समझ आ रहा होगा। देखिए आपके रियल लाइफ जितनी भी एग्जाम्पल्स होते हैं उनसे आपको आर्टिकल को कनेक्ट करना है। जैसे आपको पता है यदि मान लीजिए फॉर एग्जांपल किसी भी परीक्षा का फॉर्म आता है तो उस परीक्षा का फॉर्म भरते समय कोई भी जो स्टूडेंट है उसके साथ इस आधार पर भेदभाव कहीं नहीं किया जाता भारत सरकार द्वारा कि आप इस कास्ट के हैं, आप इस रेस के हैं, इस तरीके का कोई भेदभाव नहीं किया जाता है। तो इसी ये आर्टिकल यही बोल रहा है कि आप विभेद नहीं कर सकते हैं। आर्टिकल 15 जैसे मैंने आपको बताया, आप किसी को समाज में कोई चीज है जिसको सब यूज कर रहे हैं तो उसको उसको यूज करने से नहीं रोक सकते हैं। अब इसके भी एक्सेप्शन है, क्या एक्सेप्शन है देखिए फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए यूपी है, यूपी में अब क्या हुआ, यूपी में कोई पटवारी की जॉब निकली। अब यूपी में पटवारी जो होते हैं वो गांव में होते हैं। अब गांव में क्या होते हैं, अधिकतर जो अपनी जनता है वो मान लीजिए यूपी की भाषा समझती है, मान लीजिए हिंदी है तो हिंदी ही समझेगी, लेकिन अपन एक साउथ इंडिया के व्यक्ति को यदि यूपी में जाके क्या पटवारी बना देंगे तो वो क्या कम्युनिकेट करने में प्रॉब्लम आएगी। तो इसलिए कुछ पोस्ट होती है जहां पे पार्लियामेंट, याद रखिए क्वेश्चन पूछा जा सकता है UPSC प्रीलिम्स में कि यूपी स्टेट नहीं, स्टेट गवर्नमेंट नहीं, पार्लियामेंट क्या कर सकती है किसी किसी जॉब के लिए जो है वहां की रेसिडेंसी की कंडीशन को क्या कर सकती है, जरूरी कर सकती है। तो आपको ये ध्यान रखना है। और स्टेट क्या है, अब एक और इसका एक्सेप्शन है, जैसे आपको मालूम है कि ओबीसी जो होता है, ओबीसी आरक्षण जो दिया जाता है वो स्टेट के हाथ में होता है। सरकार ने स्टेट को मतलब स्टेट गवर्नमेंट को बोल रखा है कि यदि आपके यहाँ जो बैकवर्ड क्लास है उनको यदि गवर्नमेंट जॉब्स में क्या है प्रॉपर इनएडिक्वेट इनएडिक्वेटली रिप्रेजेंटेड है, उनको बराबर से क्या प्रतिनिधित्व नहीं दिया गया है, तो आप ओबीसी के लिए क्या कर सकते हैं, आरक्षण का प्रावधान कर सकते हैं। इसलिए ये क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने सबके लिए अप्लाई नहीं किया, स्टेट के हाथ में छोड़ा है कि आप क्या कर सकते हैं, उनको उस आधार पर आरक्षण दे सकते हैं। अब उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे तो ये भी एक एक्सेप्शन है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि एक हिंदू हिंदू क्या मंदिर है या हिंदू ट्रस्ट है। अब हिंदू मंदिर हिंदू ट्रस्ट की अपनी मान, मान, मान्यता है हिंदू रिलीजन वाली। इसी तरीके से आप मुस्लिम देखेंगे, मुस्लिम का ट्रस्ट है तो वहां मुस्लिम धर्म के कायदे कानून चलते हैं, और जो भी मुस्लिम धर्म का जानकार होगा या हिंदू धर्म का जानकार होगा वही तो हिंदू धर्म के ट्रस्ट को आगे बढ़ा पाएगा। तो इसलिए यहाँ यहाँ ये एक्सेप्शन रखा गया है कि यदि हिंदू ट्रस्ट है तो उसको उसमें कोई जो चुनने वाला है, उस ट्रस्ट को चलाने वाला जो भी व्यक्ति होगा वो उसी रिलीजन का होगा। तो ये जरूरी भी है क्योंकि उसी रिलीजन की उसी को समझ है। तो ये आर्टिकल, ये एक्सेप्शन इस बारे में बात करता है। तो इस आधार पर विभेद किया जा सकता है, बाकी किसी आधार पर विभेद नहीं किया जा सकता। और याद रखिएगा ये जो सात है इनको कंबाइन सातों के आधार पर विभेद नहीं किया जा सकता और किसी एक के आधार पर भी विभेद नहीं किया जा सकता है, लेकिन इनके अलावा आधार पर विभेद किया जा सकता है जो कि इसके एक्सेप्शंस हैं। यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। अब अपन बात करते हैं आर्टिकल 16(4, ये भी एक्सेप्शन है। मैंने जैसे आपको बताया ओबीसी एससी एसटी को आरक्षण दिया जा सकता है। मैंने आपको बताया समाज में कई सालों तक किसी के साथ यदि गलत हुआ है, उनको दबाया गया, उनको उतनी सुविधाएं नहीं दी गई, तो लेवल प्लेइंग फील्ड बनाने के लिए कहीं ना कहीं क्या है उनको आरक्षण दिया जाना चाहिए। आर्टिकल 16(4 से ही रिलेटेड है मंडल कमीशन। जब ओबीसी आरक्षण की बात हुई तो कई कमीशन बने, उनमें मंडल कमीशन आया और मंडल कमीशन की रिपोर्ट के आधार पर ही सत्ताईस परसेंट ओबीसी को आरक्षण दिया गया। फिर इसी मंडल कमीशन को क्या हुआ, कोर्ट केस हो गया, इसको केस पे ले गए, किसी को लगा कि ये गलत हो रहा है तो उनने क्या कर दिया, केस कर दिए। तो फिर इंदिरा साहनी केस हुआ। इस केस में यह बोला गया कि जो रिजर्वेशन है वो प्रमोशन में नहीं दिया जाएगा, सिर्फ कहां दिया जाएगा रिजर्वेशन, सरकारी नौकरी में दिया जाएगा, शिक्षण संस्थान में दिया जाएगा, लेकिन प्रमोशन में नहीं दिया जाएगा। और यह भी बोला गया कि रिजर्वेशन पचास परसेंट का कैप होगा, इससे ज्यादा रिजर्वेशन नहीं दिया जा सकेगा। तो आप देखते होंगे अभी हाल ही न्यूज में आता है कि किसी परीक्षा में क्या रिजर्वेशन का मुद्दा चल रहा है, तो वहां क्या हुआ, आरक्षण पचास परसेंट के ऊपर पहुंच गया है। तो इसी केस की हवाला दिया जाता है इंदिरा साहनी केस का। फिर आपको मालूम है इसी केस में निकल कर आया था कि ओबीसी के अंदर भी क्या होगा, क्रीमी लेयर और नॉन क्रीमी लेयर होगी, और जो creamy layer non creamy layer का कॉन्सेप्ट है वो सिर्फ ओबीसी पे अप्लाई होगा, ना कि एससी एसटी पे, क्योंकि एससी एसटी का जो आरक्षण है वो कब उन्नीस सौ पैंतीस में ही लिस्ट कर दिया गया था कि पंद्रह परसेंट आरक्षण होगा, साढ़े सात परसेंट आरक्षण होगा। फिर ओबीसी के आरक्षण की जब बात चली तब यहां पे बोला गया कि ओबीसी में क्रीमी लेयर भी होगी और नॉन क्रीमी लेयर भी होगी और उस आधार पर आरक्षण दिया जाएगा। तो ये आपको रीड कर लेना। अब इसी का एक एक्सेप्शन है सिक्सटीन फोर ए। देखिए क्या हुआ, जैसे फॉर एग्जांपल इधर पे जब यहां बोला गया कि प्रमोशन में आरक्षण नहीं दिया जाएगा इंदिरा साहनी केस में, लेकिन सरकार और पार्लियामेंट चाहता था कि प्रमोशन में भी आरक्षण का प्रावधान हो, तो उन्होंने सेवेंटी सेवंथ अमेंडमेंट से क्या जोड़ दिया कि रिजर्वेशन प्रमोशन में भी दिया जाएगा और सीनियरिटी के बेसिस पे कहीं ना कहीं प्रमोशन दिया जाएगा। और इसके बारे में अपन डिटेल से अलग लेक्चर में डिस्कस कर लेंगे। फिर सिक्सटीन फोर बी में एट्टी वन अमेंडमेंट हुआ, इसमें कैरी फॉरवर्ड पॉलिसी आई। इसका क्या मतलब हुआ, जैसे मान लीजिए एमपीपीएससी में वन थाउजेंड पोस्ट के लिए क्या हुए, सिलेक्शन करवाए जा रहे हैं या नियुक्ति दी जा रही है। मान लीजिए एमपीपीएससी में कोई एग्जाम हो रहा है, उसमें वन थाउजेंड पोस्ट के लिए क्या हो रहा है, एग्जाम हो रहा है। अब इस वन थाउजेंड में मान लीजिए पांच सौ पोस्ट जनरल की और बची पांच सौ पोस्ट किसकी है, जो अपनी कैटेगरी होती है उनकी है। अब मान लीजिए इस पांच सौ कैटेगरी वाली पोस्ट में मात्र क्या हुआ, सौ पोस्ट खाली रह गई, तो इस सौ पोस्ट को क्या अगले साल कैरी कर देंगे। मान लीजिए अगले साल फिर हजार पोस्ट आई तो हजार और सौ ग्यारह सौ हो जाएगी, लेकिन जब वो बटेगी तो साढ़े पांच सौ और साढ़े पांच सौ बटेगी, लेकिन जब साढ़े पांच सौ जनरल को मिलेगी तो ये लोग बोलेंगे कि वो सौ पोस्ट तो थी वो कैटेगरी की थी, तो वो कैटेगरी में ही जुड़ना चाहिए। तो इसी कैटेगरी में ही जुड़े वो पोस्ट, उसके लिए इक्यासी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट किया गया और इसी कैरी, इसे ही कैरी फॉरवर्ड पॉलिसी कहा जाता है। और सोलह छह तो आपको मालूम होगा, जैसे सोलह पांच, सोलह, पंद्रह छह क्या था, वो 103rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा शिक्षण संस्थान में ईडब्ल्यूएस के लिए आरक्षण था। उसी तरीके से 16 6 क्या है, तो ये आपके पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में ईडब्ल्यूएस के लिए आरक्षण का प्रावधान करता है और इनके बारे में एक अलग से वीडियो में अपन करंट अफेयर में या कहीं डिस्कस जरूर करेंगे। यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। अब अपन बात करते हैं abolition of untouchability and prohibition of its practice. तो देखिए मैंने आपको बताया कि समाज में आपने इतिहास पढ़ा होगा, इतिहास में देखा होगा बहुत सारी कुप्रथा थी, उसमें से एक कुप्रथा थी आपकी अनटचेबिलिटी, छुआछूत, कि इस जाति के हो तो यहाँ से नहीं निकल सकते, इस जाति को हो तो पढ़ाई नहीं कर सकते, इस जाति के हो तो मंदिर नहीं जा सकते, इस जाति को तो ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते। तो ये गलत प्रथा थी। जैसे मैंने आपको बताया ये कहीं ना कहीं क्या बताया मैंने शुरू में, नेचुरल क्या थी, एक नेचुरल नहीं थी, ये क्या करी गई थी, आर्टिफिशियल इनइक्वलिटी थी जो सोसाइटी के द्वारा थोपी गई थी और इसको रोका जाना जरूरी था, क्योंकि यदि भारत को अखंड भारत बनाना है तो संविधान मेकर ने ये ध्यान दिया कि इस तरीके की प्रथा को रोका जाना चाहिए, इसलिए डाला आर्टिकल 17 जिसे बोलते हैं एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, और इसकी प्रैक्टिस को भी कोई नहीं कर सकता किसी भी फॉर्म में। फिर आपको यहां देख लेना है कि इसके लिए क्या है। अब यहां संविधान में क्या है, यदि अनटचेबिलिटी का बस एबोलिशन लिखा है, इसके लिए यहां संविधान में कोई ऐसा नहीं लिखा कि यदि कोई इसको करता है तो उसको क्या पनिश, पनिशमेंट दी जाएगी या क्या किया जाएगा। तो ये पावर किसको दिया, ये पावर कहीं ना कहीं इन मौलिक अधिकार में किसी भी आर्टिकल के तहत कोई भी कानून बनाने का अधिकार जो है वो पार्लियामेंट को दिया गया। किसको दिया गया? पार्लियामेंट को दिया गया है। ये आपको ध्यान रखना है, आपसे प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। और फ्रेज अनटचेबिलिटी को कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी डिफाइन नहीं किया गया है। UPSC का फेवरेट है, UPSC बहुत बार पूछ, पूछ चुका है कि ये वर्ड कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइन है कि नहीं, तो आपको ध्यान रखना अनटचेबिलिटी डिफाइन नहीं है। तो अब किसको पावर दिया गया था? पार्लियामेंट को। तो पार्लियामेंट ने क्या किया, इसी, इसी को बेस बना के कानून बनाए। क्या कानून बनाए, जैसे यहाँ देख लीजिए अनटचेबिलिटी एक्ट 1955 बनाया। फिर क्या किया, इसको अमेंड किया। क्यों अमेंड किया, इस एक्ट में मतलब सुधार किए। क्यों किए? क्योंकि इसकी जो सजा थी और कठोर की गई और पनिशमेंट को क्या किया, बढ़ाया गया। वो किसमें बढ़ाया गया, सिविल राइट एक्ट 1955 में बढ़ाया गया। फिर इसके बाद एक और एक्ट आया जो आपने पढ़ा होगा, अभी हाल ही में चर्चा में था, prevention of atrocity S C S T act 1989। उसमें क्या हुआ, उसको लेकर अभी विवाद हो गया था। उसमें सरकार ने क्या किया था, उसमें पहले कोई यदि एट्रोसिटी का क्राइम करता था तो उसकी सीधे गिरफ्तारी हो जाती थी, कोई जांच नहीं की जाती थी। लेकिन अभी क्या हुआ था, उसमें थोड़े से चेंजेस किए थे। सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि उसका फेक यूज बढ़ रहा है, तो यदि कोई क्राइम करता है अनटचेबिलिटी का और जिसके ऊपर यदि कोई ने इल्जाम लगाया तो पहले थोड़ी सी डीएसपी लेवल की इंक्वायरी की जाएगी और उसके बाद उस बंदे को पकड़ा जाएगा। लेकिन क्या हुआ, उसको लेकर बहुत प्रोटेस्ट हुए, तो इस ये जो प्रावधान सुप्रीम कोर्ट ने किया था इसको पार्लियामेंट ने वापस ले लिया है ना। तो अब वापस से जैसा था एक्ट वैसा ही हो गया है। तो आपको ये चीजें ध्यान रखनी है और आपको मैं और ना समझ आए तो कमेंट करिएगा, मैं आपको फिर से बता दूंगा या अलग से किसी टॉपिक में डिस्कस कर लेंगे। यहां आप हिंदी में भी देख सकते हैं। यहाँ अब देखिए मैसूर हाई कोर्ट ने ये बोला कि जो अनटचेबिलिटी है, क्या हुआ, एक केस हो गया था, मैसूर हाई कोर्ट में चला गया था, तो उनने आर्टिकल 17 को क्या बोला, is not untouchability in its literal और grammatical sense but practice as it developed historically in the country. तो क्या है, कंट्री में जैसे हिस्टोरिकली अनटचेबिलिटी हुआ उसको रोका जाना ज्यादा जरूरी है। फिर आप यहाँ देख लेंगे कि ये जो, ये जो आर्टिकल है, देखिए मैंने जैसे आपको बताया था कि 15 जो 1 है वो स्टेट के खिलाफ दिया गया है, 15 2 में जो मैंने बताया कि जैसे किसी को मॉल में जाने से नहीं रोक सकते, किसी पार्क में जाने से नहीं रोक सकते, वो स्टेट के खिलाफ भी है। स्टेट का मतलब होता है, मैंने आपको शुरू में भी आर्टिकल 12 में बताया है कि स्टेट को डिफाइन किया गया कि स्टेट का जहां जहां आगे मतलब आएगा उसकी डेफिनेशन क्या होगी। तो आपको आर्टिकल 12 को ध्यान से पढ़ लेना है। तो अब स्टेट के खिलाफ है मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के खिलाफ है, एक तरीके से सरकार के खिलाफ है। तो वो जो आर्टिकल था 15(1 वो सरकार के खिलाफ था, लेकिन 15(2 में आप देखेंगे तो वहां ये भी लिखा है कि ये सरकार के खिलाफ तो है, किसी इंडिविजुअल के खिलाफ भी है, मतलब कि कोई मिस्टर ए है वो मिस्टर बी है, तो मिस्टर ए मिस्टर बी को इस आधार पे नहीं रोक सकते कि आप इस जाति के तो आप यहाँ नहीं जा सकते, इस रेस के तो यहाँ नहीं जा सकते, इस सेक्स के तो यहाँ नहीं जा सकते, तो वो आपको रीड कर लेना है। तो इसी तरीके से जो आर्टिकल 17 है वो ये बोलता है कि ये जो आर्टिकल है ये प्राइवेट इंडिविजुअल के खिलाफ भी प्रदान किया गया और स्टेट के खिलाफ भी प्रदान किया गया है। तो ये चीज आई होप आपको समझ आई होगी, यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। अब अपन बात करते हैं लास्ट आर्टिकल 18 की, तो abolition of titles except military and academic. ये चीज आपको ध्यान देनी है, जहां जहां एक्सेप्शन आए आपको ध्यान रखना है, वहीं से क्या है UPSC, पीएससी और अदर एग्जाम्स क्या है क्वेश्चन बनाते हैं, जहां जहां एक्सेप्शन आए और जहां जहां डेफिनेशन वाला वर्ड आए कि ये वाला डिफाइन किया गया कि नहीं किया गया, आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। तो देखिए इसका क्या मतलब होता है टाइटल का, जैसे देखिए अपने यहाँ राजा महाराजा का शासन था तो अपन ने क्या बोला, अपन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है, अपने यहाँ जनता का शासन है, तो अपने यहाँ कोई भी स्पेशल प्रिविलेज वाला वर्ग नहीं होगा, किसी को एक्स्ट्रा सुविधा नहीं दी जाएगी। जैसे अपन ने आर्टिकल 14 में बोला कि सब लॉ के सामने बराबर होंगे, तो राजा महाराजा के शासन जो थे वो तो पहले हुआ करते थे, जैसे ही डेमोक्रेसी आई तो ये सारी चीजें खत्म हो गई। तो इसलिए क्या है, पहले आपने देखा होगा कई लोग जो थे अपने नाम के आगे कोई ना कोई टाइटल लगाते थे जिनसे पता चलता था कि ये अपर, अपर क्लास के है, इनके पास स्पेशल प्रिविलेज है। तो वो चीज भारत में नहीं होगी क्योंकि भारत में सब बराबर है, तो इसलिए ये वाला आर्टिकल लाया गया। और ये आर्टिकल इक्वलिटी के लिए बहुत जरूरी था, इसलिए इसको राइट टू इक्वलिटी में रखा गया। तो ये सारे आर्टिकल कहीं ना कहीं समाज में क्या स्थापित कर रहे हैं, समानता स्थापित कर रहे हैं। और मैंने आपको बताया समानता तभी स्थापित की जाती है जब कभी समाज में क्या थी, असमानता थी, और असमानता कितने टाइप की होती है वो मैं आपको बता चुका हुआ हूं। तो चलिए इस आर्टिकल पे फोकस करते हैं। तो देखिए इस आर्टिकल में क्या लिखा है कि भारत का कोई भी सिटीजन है, ना तो भारत सरकार से अपनी स्टेट से कोई टाइटल ले सकता है, ना तो विदेश से कोई टाइटल ले सकता है, फॉरेन स्टेट से, है ना, कोई टाइटल अपन लोग जो भारत के सिटीजन है वो कहीं से कोई टाइटल नहीं ले सकते, ना तो भारत सरकार से ना फॉरेन स्टेट से। लेकिन अपने यहाँ क्या है, अपने जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि अपने एरिया में क्या है, बहुत सारे बाहर से एम्बेसडर आते हैं, काम करते हैं। जैसे ब्रिटेन का जो अपना जो, ब्रिटेन का जो यहाँ पे क्या है अपना जो होगा डिप्लोमेटिक, डिप्लोमेट कार्य कर रहा होगा, उनका जो ऑफिस होगा उसमें ब्रिटेन का कोई, कोई ना कोई अधिकारी काम कर रहा होगा, ऐसे रशिया का कोई होगा और वहां की पूरे के पूरे क्या लोग आके काम कर रहे होंगे, कोई कंपनी होगी या कोई भी व्यक्ति होगा, मान लीजिए यूएन का कोई एम्बेसडर होगा। तो इस तरीके के लोग भी जो भारत के नहीं है, वो भारत के तो सिटीजन नहीं है, लेकिन वो भी क्या कर सकते हैं, कोई फॉरेन टाइटल को यदि उनको लेना है तो वो पहले किससे पूछेंगे, भारत के प्रेसिडेंट से पूछेंगे। तो आपको ये ध्यान रखना है। और यदि वो जो ये आदमी यहाँ रह रहा है वो यदि कोई ऑफिस ऑफ प्रॉफिट में है, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट क्या है मैं आपको पार्लियामेंट वाले चैप्टर में डिटेल में बताऊंगा। ऑफिस ऑफ प्रॉफिट ये होता है, मान लीजिए वो कोई लाभ के पद में काम कर रहा है जहां से उसको क्या भारत से लाभ मिल रहा है, मान लीजिए भारत सरकार की नौकरी कर रहा है और भारत सरकार उसको सैलरी दे रही है, तो यदि वो इस तरीके के कोई ऑफिस ऑफ प्रॉफिट में है, यहां तो क्या था वो नॉर्मल आदमी था, वो ब्रिटेन के लिए काम कर रहा था, तो उसको क्या करना पड़ेगा, यदि लेना है तो कंसेंट ऑफ प्रेसिडेंट लेना पड़ेगा। लेकिन वो क्या है, अब मान लीजिए भारत में लाभ के पद पे है, भारत सरकार से सैलरी ले रहा है, तो वो कोई भी चीज लेने से पहले उसको क्या करना पड़ेगा, प्रेस-, प्रेसिडेंट से कंसर्ट क्या करने लेना, कंसेंट लेना पड़ेगा।
तो आप यहाँ रीड करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा क्या चीजें मैं बोल रहा हूँ। यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। तो यहाँ आप देखिए हर चीज के एक्सेप्शंस होते हैं, मैंने आपको बताया। तो यहाँ भी एक्सेप्शंस है, जैसे आपने देखा होगा कि मिलिट्री और एकेडमी इनमें टाइटल दिए जा सकते हैं। जैसे आपने देखा होगा पीएचडी कोई करता है तो उसके नाम के आगे डॉक्टर लग जाता है। मिलिट्री में आपने देखा होगा जनरल, मेजर जनरल, इस तरीके की चीजें होती है, तो उनकी अनुमति दी गई है। और आपके कान खड़े हो जाने चाहिए जैसे ही एक्सेप्शन आए, क्योंकि इसी से UPSC क्वेश्चन बनाता है, है ना। तो आपको ये चीज देख लेनी है। अब देखिए एक केस हुआ Balaji Raghavan versus Union of India case. इसमें क्या हुआ कि एक किताब लिखी गई थी, उसमें क्या हुआ था, किसी के नाम के आगे भारत रत्न लगा दिया था या पद्म भूषण लगा दिया था, मेरे को एग्जैक्ट याद नहीं, लेकिन ये इससे रिलेटेड केस था। तो उसमें सुप्रीम कोर्ट में ये केस गया कि भारत रत्न और पद्म भूषण जो है वो आर्टिकल 18 के तहत टाइटल्स में आता है कि नहीं आता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला कि ये सब टाइटल्स नहीं है, तो इनको दिया जा सकता है, लेकिन कोई अपने नाम के आगे पीछे ना लगाए इसको, इस तरीके की कोई उनकी सलाह थी। तो ये भी एक्सेप्शन है, आपको ध्यान रखना है। फिर Indian citizen free to receive awards है but not title from foreign state. तो इस तरीके की चीजें आपको ध्यान रखना है। अवार्ड तो आपने देखे होंगे मिलते ही रहते हैं, प्रेसिडेंट जी को मिलते हैं, प्राइम मिनिस्टर जी को मिलते हैं, तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। तो अब इस तरीके से अपना ये वाला लेक्चर कंप्लीट होता है। अगले लेक्चर में अपन बात करेंगे आर्टिकल 19 से 22 के बीच में। आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। आइए क्विक रिवीजन मार लेते हैं, यहाँ आप हिंदी में भी देख ले देख सकते हैं। अब अपन देखिए अभी तक अपन ने क्या देखा, 14 देखा। तो आपको क्या है, जब भी आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो आप देखते होंगे ये वाला आर्टिकल इन्वॉल्व है, ये वाला आर्टिकल इन्वॉल्व है, तो वो सारी चीजें आपको यहीं से समझ आनी चाहिए। जैसे आप देखते होंगे कि आर्टिकल 15 के आधार पर हमारे यहाँ हमारे साथ भेदभाव नहीं किया जा सकता, नहीं तो हम सुप्रीम कोर्ट चले जाएंगे। तो वो 15 में क्या दिया गया, इन इन आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता, इसलिए आप किसी को रोक नहीं सकते। वहीं आप देखेंगे आर्टिकल 14 में तो अपने यहाँ लॉ के सामने सब बराबर है, तो आर्टिकल 14 बताया मैंने, आर्टिकल 15 बताया, फिर आर्टिकल 16 बताया कि आपके यहाँ कोई भी नौकरी निकले सरकारी पब्लिक एम्प्लॉयमेंट की, उसमें उसमें किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जा सकता, लेकिन उसके भी कुछ एक्सेप्शन है जो आपको ध्यान रखने हैं। पार्लियामेंट, याद रखना, पार्लियामेंट चाहे तो उस उस एरिया के लिए क्या कर सकती है, वहां पे एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लगा सकती है, कंडीशन को आ, मतलब प्रदान कर सकती है। उसके बाद मैंने आर्टिकल 17 बताया आपको, हिस्टोरिकली आपने पढ़ा होगा, अनटचेबिलिटी को समाप्त करना है, तभी तो देश आगे बढ़ेगा और अखंड भारत बनेगा और अपने देश का विकास होगा। इस तरीके की प्रथाओं को कभी नहीं बढ़ाना है। फिर आर्टिकल 18 मैंने आपको बताया टाइटल से रिलेटेड है, उसके भी एक्सेप्शन बताए। तो आपको सारे आर्टिकल अच्छे से पढ़ लेने हैं, समझ लेने हैं, उनके एक्सेप्शन को ध्यान रख लेना है, क्योंकि UPSC यहीं कहीं से क्वेश्चन बनाएगा। तो चलिए, आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। तो आप कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए। Thank you, thanks for watching.